Artificial Intelligence यह आपके और मेरे लाइप में, मेरे कहने का मतलब है हम सभी human being के लाइप में एक बहुत बड़ा revolution लाने वाला है तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि EI को समझ लो, EI को जान लो, सीख लो और इसलिए मैंने चैट GPT की उपर आलड़ी एक वीडियो बनाया था जो की उपर आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी और चैट GPT की वज़े से किन लोगों की जॉप खतरे में आ सकती है इसकी उपर भी मैंने Learn More चैनल में हाली में वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा जरूर चेक आउट करना अब इस उडियो में मैं आपको Artificial Intelligence अपने मोबाइल में AI बेसिकली अपने मोबाइल में कैसे इस्तमाल करना है यह सिखाने हो ला हूँ तो इंट्रेस्टर तो वीडियो एड तक देखिएगा सीधी बात नो बकवास चलिए यह वीडियो शुरू करते खास तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं सबसे पहले में मेरे मोबाइल उठा रहा हूं मैं प्ले स्टोर पर जा रहा हूं हो रहा है लेकिन मैं आपको बता हूँ कि Microsoft दिन पर कुछ ना कुछ नया इंट्रूस करते जा रहा है और यहां पर mobile के उपर भी AI आप इस्तमाल कर सकते इनके यह बिंग वाले application के अंदर तो यह AI में आप इस्तमाल करके आपको दिखाने होला practically हम देखेंगे कि इस AI की मतद से हम कैसे poem लिख सकते या फिर blog लिख सकते content कैसे लिख सकते या कोई भी problem है यहां पर हम उसे पूछ सकते बेसिकली बहुत सारे problem आप यह AI को पूछ सकते तो वह problem का जवाब कैसे देता है हम इसके साथ chat करने वाले है अभी यहां पर मैं इस application को open करता हूँ यहां पर यह application open हो चुका है लोगो एनिमेटेड हो चुका है इसे मैं allow कर देता हूँ तो यहां पर बिंग इस तरह से open हो चुका है और नीचे आपको एक middle में icon दिखाए दे रहा है बी करके राइट तो इसके उपर मैं tap करूंगा यह बिंग chat open हो रहा है और वो पूछ रहा है आपको choose a conversation style तो मैं यहां लिखना चाता हूँ आपके लिए मैं पोएम लिखना चाता हूँ तो मैं इसे बोलूगा कि जो मेरे viewer है यह मुझे हमेशा like करते share करते जो मेरे student है basically उनके लिए एक पोएम लिखना है तो यहां पर मैं एक सवाल लिख दिया है simple सा सवाल लिखा है can you write a poem in Hindi for my students आपके लिए AI की जरीए लिखवाना चाता हूँ वैसे मैं भी लिख सकता हूँ मैं college के जमाने में poem लिखता था लेकिन अभी मैं technology में आ गया तो मैं AI से लिखवा हूँगा आपके लिए poem खास आपके लिए चली देखते AI क्या poem लिख रहा है can you write a poem in Hindi for my students यह मेरे सवाल है और नीचे मैं आपको दिखाए दे रहा है answer generate कर रहा है sure here is a poem that you can share with your students वो हो poem लिख या रहा है जो दिल को छू जाए वही अच्छी कवीता है जो बार बार पढ़ने पर नया सा लगे हर बार जो आपके दिल में हो वही आपके लिए सही हो कुछ नया करने की होड में पुरानी कलपनाओं को मत भूलो हमको भी मत भूलो राइट चैनल को subscribe करना भी मत भूलो like करना भी मत भूलो सपनों के संसार में आपका स्वागत है हमेशा कुछ रहना है तो सपनों को पूरा करना है क्या बात है यह मैंने AI ने कवीता लिखी है हमारे लिए तो basically ऐसे डेर सारे सवाल आप AI को पूच सकते। आप यह इप एंगलीश में चाहते हैं तो इंगलीश में भी Convert करके ले सकते हैं, यहाप माइक पे क्लिक करके सवाल पूछ सकते हैं, और उपर यहाप इनको copy करना है, तो यहाप चोटा सा copy option भी आपको दिया है। साथी में आप AI को बता सकती कि यह पोएम आपको अच्छी लगी तो उपर लाइक का बटन दिया है, लाइक आप कर दो, डिसलाइक अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक कर दो, मतलब वो अपने आपको इंप्रू करता है, तो आप अपने यहां पर यू ज़रूर सब्बेट कर आप जैसे चाट करते जाओगे, वैसे जवाब देते जाएगा और आप चाट को लाइक करोगे, तो उसे समझ में आएगा कि यह चाट का अंसर जो है, मैंने प्रॉपर दिया है, तो यह इंप्रू होते जा रहा है, तो आप ज़्यादा स्यादा AI टूल का इस्तमाल करो अप से पहले बताओ दूँ कि यह जो कोर्स मैंने डिजाइन किया ना, चैट GPT ने एकसल, यह कोर्स मैंने पहले 1000 स्टुडंस के लिए बस 9 रुपीज में एवैलेबल करके रखा है, मैं चाहता हूँ कि यह कोर्स आप सीखे, आप थोड़ा सा स्मार्ट बने, जमाने के साथ आग प्लेश्टर पर जाओ, स्कील कोर्स सर्च करो, वहां पर प्र वहां से सीख सकते हैं, चैट GPT ने एक सल भी कोर्स कंप्लिशन सर्ट अपके साथ आपको वहां पर कोर्स मिलने वाला है, तो अगर आप इंटेश्टर तो ज़रूँ चेक आउट कीजिए, और भी धेर सारे कोर यह information देनी की कोशिश की, कोशिश कैसे लगी मुझे जरूर बताना, कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना, इतना ही कहोंगा, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक लिए अपना खयाल भी करना है यार, बाई बाई